हेलो गाईज, स्वागित करती हुए एक बार फिर से आप सभी का स्टडी विड मोनिका उजहापर दोस्तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि आपको मेरी पहली व्लॉगिंग वीडियो कैसी लगी दोस्तो इसमें मैंने फुल कोशिश की है कि मैं आपके स्ट्रस को दूर कर सको आपका माइन फ्रेश कर सको और आयोग की आपको पसंद भी आया होगा दोस्तो इसी को आगे बढ़ाते हुए मैं आपके लिए कैसी एडवेंचरिस वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें हम लोग चलेंगे एक ऐसे देश जो इस वक्त काफी जादा सूर्कियों में है साथ ही साथ दोस्तो वो इतना जादा खदरनाक देश है कि वहाँ पर आपको अपनी सेवटी खोदी रखनी होगी तो गाइस फटा फट से तैयार हो जाएए एक ऐसे देश चलने के लिए एक नई एडवेंचरिस व्लॉग वीडियो के लिए तो दोस्तो आप सिफ फटा फट से अपनी बैकिंग कीजिए क्योंकि हम लोग चले वाले हैं रश्या जी हाँ दोस्तो हम लोग रूस चलने वाले हैं अब हम लोगों को रूस जाना है तो जाहिर सी बात है हम लोग रूस कैसे जाएंगे बस कार साइकर से तो हम रूस जाने वाले नहीं हैं फाइनली हम लोग जाएंगे बाई प्लेन अब हम लोगों को प्लेइन से जाने के लिए एरपोर्ट तो जाने ही पड़ेगा तो अब हम लोग चलते हैं न्यू डैली क्योंकि न्यू डैली से ही तो हम लोग जाएंगे रश्या जी हाँ दोस्तो अब हम लोग न्यू डैली पहुच गए हैं और अब यहां से हम लोग इंद्रगांधी एरपोर्ट के लिए निकलते हैं So guys, लोग आ गया हम लोगों का इंद्रगांधी एरपोर्ट अब यहीं से हम लोगों को इंद्या तूर रशिया के लिए मिलेगा प्लेइन जिससे हम लोग जाएंगे रूस तो चलिए guys, फटा फट से हम लोगों का प्लेइन भी रेडी है हम लोगों का इंतिजार करा है आईए हम सब लोग जदी से फटा फट से बैठते हैं और ये उड़ा हमारा प्लेइन तो हम लोग जिब रूस तेश चल रहे हैं तो हम लोगों को ये तो पता ही होना चाहिए कि आखिर इंडिया और रूष के रिष्टे कैसे हैं इनके बीच में संबंध कैसा है आईए आपको बताते हैं क्योंकि बैठे भूमना ही नहीं है बलकि हम लोगों को नॉलेज़िस भी लेते चलना है तो दोस्तों आप ये जान लेजिए कि जो रूष और भारत देश है ये दोनों एक दूसरे के बहुती जादा खनिस्ट मित्र है यूं कहें तो लगोटिया यार है एक दूसरे के क्योंकि रूष हमेशा भारत का समर्थन करता है भारत का हर बुरे वक्त पे साथ देता है और इसलिए ये दोनों एक दूसरे के साथ रहे तो दोस्तों अब हम लोग बहुती जल्दी लेंड करने वाले हैं और इसके लिए मैं बहुती जादा एक्साइटेड हूँ सो गाइस अब आप सब देख सकते हैं कि हमारा प्लेन जो है वो लैंड कर चुका है और हम लोग पहुँच चुके हैं इस वक्त रशिया जी हाँ दोस्तों हम लोग रशिया पहुच गए है अब दोस्तों हम लोग रूस पहुच तो गए हैं तो सबसे पहले हमारा ये जालना तो बनता है कि आखिर ये रूश देश जो है किन महासागरों से घिरा हुआ है ये है कहां ठीक है तो दोस्तों मैं आपको बताती हूँ कि ये जो रशिया देश है ये पूर्वी यूरोप और उत्तरी एशिया में फैला रूश उत्तर और पूर्व में आर्कटिक और प्रशांत महासागर से घिरा हुआ है साथ ही दोस्तों ये दुनिया का सबसे बड़ा देश है जो विश्व का नौवा और सबसे अधिक आबादी वाला देश भी है साथ ही दोस्तों आपको ये भी बता दूँ कि ये जो रूश है ये यूवन का सथाई सदस्य है अब आपको बताते हैं इसके छेत्रफल के बारे में दोस्तों रूस का जो छेत्रफल है वो एक करोड एकहतर लाक पच्छिस हजार एक सो एक्यानबे किलो मीटर दो से अधिक है दोस्तों प्रत्वीब में बसे हुए भूमी शेत्र के एक आठवे से अधिक से मिलकर ग्यारा समय शेत्रों तक फैल हुई है और इसमें छे शंप्रभू देशों की सीमा है आगे बताते हैं आखिर इस देश की जनसंख्या कितनी है दोस्तों इस देश की जनसंख्या है 146.7 मिलियन अब हम लोग दोस्तों रश्या आए हैं तो रश्या की राजधानी क्या है ये जालना तो बिलकुल बनता है कि आखिर यहां की कैपिटल क्या है क्योंकि कैपिटल न मासको है साथ ही दोस्तों ये यूरोप का सबसे बड़ा शहर और देश का सबसे ज़्यादा सांस करते केंद्र भी है दोस्तों इस देश की करंशी जो है वो रूबल है जैसे आप देख सकते हैं सामने की ये रूबल है जो यहां की मुद्रा है अब बात करते हैं यहां की भाषा के बारे में दोस्तों जो यहां की भाषा है वो रूशी भाषा है और यह सबसे अधिक बोली जाने वाली स्लाव भाषा भी है फ्रेंट्स अगर हम यहां की वेश भूशा की बात करें यानि कि यहां के पहनावे के बारे में बात करें तो यहां का जो पहनावा है वो शिराफन और पोनेवा है जो यहां पर सबसे साधा पहना जाता है इसके बाद आपको बताते हैं कि इस देश का रास्ट्रिय चिन्न क्या है दोस्तो इस देश का रास्ट ये चिन्न है डबल हेड़ेट इगल इसके बाद आपको चलिए बताते हैं कि आखर इस देश के रास्ट पती कौन है दोस्तो रूश की प्रिजिंट प्रेसिडेंट है व्लादिमेर पुतीन इसके अलब आगर हम बात करें रूस के सबसे पहले रास्ट पती कौन थे तो वो दोस्तो थे बोरिश येलसिन जिन्न आप देख भी सकते हैं कि ये बोरिश येलसिन है दोस्तो अब चलिए आपको ये बताते हैं कि आखर इस देश में कौन सा धर्म है इस देश में किस धर्म की लोग रहते हैं फ्रेंड्स रूस में सबसे बड़ा धर्म जो है वो रूसी पारंपरिक इसाय धर्म है जिसकी आबादी 71 प्रतिशर्ट तक है चलिए दोस्तों अब आपको आगे इस खुपसूरत देश जो है रूश इस देश की सीमा किन किन देशों से मिलती है इसके बारे में आपको बताते हैं रूश की शाद जिन देशों की सीमाई मिलती है उनके नाम हैं नौर्वे, फिनलेंड, अस्टोनिया, लात्विया, लेधुआनिया, पोलेंड, बेलारुस, यूक्रेन, जार्जिया, अजर्वेजान, कजाकस्तान, चीन, मंगोलिया और उत्तर कोरिया दोस्तो अब चलिए आपको बताते हैं, रूष देश के बारे में कुछ खास रोचक बाते हैं दोस्तो रूसी सामराज के दिनों से, रूस ने विश्व में अपना एक अलग स्थान, एक प्रमुख स्थान बोले तो शप्ती के रूप में बनाया है प्रथम विश्व युद्ध के बाद सोवियत संग विश्व का सबसे बड़ा सामिवादी देश बन गया है यहां की लेखकों ने सामिवादी विचारधारा को विश्व भर में फैलाया है वहीं दुतिय विश्वयुद्ध के बाद सोवियत संग एक प्रमुक सामरिक और राजनेतिक शक्ती बनकर उब्रा था संयुक्त राज अमेरिका के साथ इसकी वर्षों तक प्रतिस्परधा भी चली थी जिसमें सामरिक आर्थिक राजनेतिक और तकनीकी शेत्रों में एक दूसरे से आगे निकलने की होड थी कई दिशकों से ये आर्थिक रूप से छीड होता चला रहा था और इसके बाद इसका विगटें हो गया जिसके फुल सुरूप रूस जो है वो सोवियन संग का सबसे बड़ा राज बन गया तो दोस्तो चलिए अब आके हम आपको बतानी जा रहे हैं कि आखिर इस देश का रास्टिय खेल क्या है जिहां दोस्तो इस खुबसूरत देश का रास्टिय खेल है शत्रंच और फुटबॉल यहां की रास्टिय खेल है तो चलिए हो हम दोस्तो हम लोग कहीं खूमने चलते हैं क्योंकि अब हम लोग रश्या घूमने आये हैं तो हम लोग यहां की famous places तो घूमी सकते हैं, कि हम लोग यहां यह देखने चलते हैं, कि यहां की आखिर कौन कौन सी कितनी मस्त मस्त जगा है, जहां पर हम खूम सकते हैं. तो दोस्तों चलिए चलते हैं, सबसे पहले हम लोग चलते हैं, St. Petersburg, जिसे आप सामने देख सकते हैं, कि यह St. Petersburg है, और यह रूश की सबसे खुबसूरत जगा भी है. इसके बाद आगे हम लोग चलते हैं, दोस्तों, Golden Ring, जी हां दोस्तों, यह Golden Ring है, जो रूश की famous जगाव में से एक है, और आप देख सकते हैं, इसे यह देखने वे कितना खुबसूरत है, इसके बाद हम लोग चलने वाले हैं, कजान, आप देख सकते हैं, कि यह कजान है, और यह बिहदी खुबसूरत जगा है, इसके बाद हम लोग चलते हैं, सोची, आप इसका नजारा भी देख सकते हैं, कि ये दोस्तों कितना ज़्यादा खुबसूरत है यहाँ पर तो हर कोई बार-बार आना चाहेगा इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग कहां चलने वाले हैं ये कोतर रिनबर्ग कि आप पिचरी देख सकते हैं कि ये कितना यहाँ का नजारा हम कभी भूलने वाले नहीं हैं इसके बाद दोस्तों आता है वैले की नौवकोरोट इसे भी आप देख सकते हैं कि ये नजारा भी कितना साधा बेहत खुपसूरत है दोस्तों इसके बाद यहां की फेमस जगा आती है निजनी नावोगोरट दोस्तों ये निजनी नावोगोरट है जिसे आप देख सकते हैं कि कितनी व्यृटिफॉल प्लैस में से एक है harus के बाद आता है इर्कुटक्स जिसे आप पिचर में सामने देख रहे हैं कि ये दोस्तों इर्कुटक्स नाम का प्लैस है जो कि रश्या का famous place है इसके बाद हम दोस्तों चलने वाले हैं जी हाँ दोस्तों रशिया की राजधानी मासको जिसे आप सामने देख सकते हैं कि ये रशिया की राजधानी मासको है सो गाइस अब हम सबने बहुती जादा गूम लिया और कैसा लगा आपको यहां के ये सभी नजारे हैं ना इदम मस्ट तो दोस्तों अब आपने घूम तो लिया ही है तो हम लोग बहुत ही जादा थक गए हैं तो अब थक गए हैं तो हम लोग को बहुत ही तेसकी भूग भी लगी हो já और जब भूग लगी हो यह तो हम लोगों को खाना खाई लेना चाहिए लेकिन उससे पहले हम लोगों को ये भी तो मैं आपको ये बता दूँ कि दोस्तों यहां का आखिर फेवरिट डिश क्या है यहां का जो मुख्य भोजन है वो क्या है दोस्तों आपको मैं ये बता दू कि ये जो रूसी लोग है वैसे तो ये सभी वेंजनों को खाना पकाना इनकी परंपराओं में है ये हर तरह के भोजन को खाना पसंद करते हैं लेकिन साथ ही इनके कुछ जो वेंजन है वो कुछ विशिस्ट है जैसे की समूवर, वबलेनी, क्यावियर और शेहत, चाई ये सब इनने खास टिशिस है जिनने ये खाना काफी जादा पसंद करते हैं तो दोस्तों अब हम लोगों ने खाना भी खा लिया है तो I hope की मेरे हिसाब से अब हम लोगों को वापस अपने इंडिया वापस चलना चाहिए तो guys तयार क्या होना है अब फड़ा-फड़ से हम लोग बैठते हैं अपने प्लेन में और निकलते हैं हम लोग वापस अपने इंडिया सो गाइस ये उड़ा हमारा प्लेन और हम लोग बहुत ही जल्द बहुत जाएंगे वापस अपने देश यानि की इंडिया सो गाइस बाइ बाइ रशिया फिर से मिलते हैं अब हम लोग जा रहे हैं वापस अपने इंडिया सो गाइस आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी ये आप मुझे कॉमेंट सेशन में बताना बिलकल भी मैद भूलेगा और आपको इस ट्रैवलिंग में इस ट्रिप पे आपको कितना जादा मजा आया कितना जादा खास लगा फर्स ट्रिप से इस ट्रिप में आपको कितना जाद अच्छा लगा ये भी आप मुझे कॉमेंट सेशन में जरूर बताएगा और बाकी की मेरी अदर वीडियो भी आप इसी तरह से देखते रहें लाइक करते रहें शेयर करते जाएए और साथ ही साथ मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं इसी तरह की एक next interesting वीडियो म तब तक के लिए गुडबाई